Hello friends, Allmartz में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को SBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ SBSCRIBE कर लीजिए और Notification BELL को ज़रूर से दबाइएगा, जिससे आपको लेटेस्ट कंपनीज के videos की जानकारी सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स, आज के समय में सभी लोग एक सपना जरूर देखते हैं कि खुद का अपना घर होना चाहिए, लेकिन कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से वो अपना घर नहीं ले पाते हैं और उन्हें किराए पर रहना पड़ता है। इसी समस्या को देखते हुए इंडिया में बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जो आम लोगों की हेल्प करती हैं उनके अपने सपनों का घर खरीदने में। सो फ्रेंड्स, इन सभी कंपनियों में से आज एक ऐसी ही कंपनी के बारे में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। आज की जो कंपनी है वो स्मॉल कैप की ही कंपनी है फ्रेंड्स, ज्यादा बड़ी कंपनी नहीं है, लेकिन जो इसने काम किया ना अभी तक वो बहुत ही काबिल तारीफ बोल सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन बोल सकते हैं उसको। अगर इसका मार्केट कैप देखा जाए तो 8689.64 करोड़ का मार्केट कैप चल रहा है इसका। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि अभी इसका कमाल का परफॉर्मेंस चल रहा है, इस बात का प्रूफ आपको प्रीवियस डाटा देख के पता चल सकता है। तो चलिए सबसे पहले उसी को देख लेते हैं हम लोग। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यहाँ पे देख सकते हैं मार्च 2017 में 235.26 करोड़ का दिया है इसने। मार्च 2018 में यहाँ पे 286.61 करोड़ हो गया है। मार्च 2019 में देख सकते हैं फिर से इंक्रीमेंट हुआ इसमें, 296.76 करोड़ पे पहुंच चुका था। मार्च 2020 में फिर से भयंकर इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है, 374.41 करोड़ पे पहुंच चुका है। मार्च 2021 में भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखाया इसने, 456.03 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है इसने। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था फ्रेंड्स, डाटा से भी आप देख सकते हैं हर साल इसके नेट प्रॉफिट में इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है आपको। इसी के साथ हम लोग एडजस्टेड अर्निंग पर शेयर भी देख लेते हैं इसका। मार्च 2017 में इसने 17.68 रुपीस का दिया है, मार्च 2018 में 21.49 रुपीस हो गया है, फिर मार्च 2019 में 22.29 रुपीस हुआ है, मार्च 2020 में 28.25 रुपीस हो गया है और मार्च 2021 में 34.25 रुपीस का इसने अर्निंग पर शेयर दिया है। चलिए डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। इस कंपनी की शुरुआत 1987 में हुई थी और शुरुआत से ये कंपनी होम ओनरशिप को प्रमोट करते आ रहा है और कंटिन्यूअसली अपने विजन के ऊपर काम कर रहा है, जिसमें देख सकते हैं सस्टेनेड हाई एसेट क्वालिटी आ गया, बिजनेस ग्रोथ हो गया और, और फेवरेबल प्रॉफिट मार्जिन के ऊपर काम करते आ रहा है। तो चलिए इसके बिजनेस एरियाज देख लेते हैं कौन कौन से। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि housing finance company है जो कि कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउस के लिए फाइनेंस प्रोवाइड करती है, या आपको कोई फ्लैट या हाउस लेना हो उसके लिए भी ये लोन प्रोवाइड करती है, या किसी को कोई जमीन लेना हो उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन कराना हो तो उसके लिए भी ये लोन प्रोवाइड करती है। तो देखा जाए तो इनडायरेक्टली वे में बहुत ही लोगों का सपना पूरा कर रही है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि हाउसिंग फाइनेंस सेक्टर में one of the top players है और इस कंपनी ने काफी लंबे समय तक अपने ऑपरेशंस को अच्छी तरह से कंप्लीट किया है और इसने प्रॉफिट मेकिंग के साथ साथ डिविडेंड को भी कंटिन्यूअसली देते आ रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। इस कंपनी के बहुत सारे ब्रांचेस खुल चुके हैं ऑल ओवर इंडिया में और इसका मेन हेडक्वार्टर बेंगलोर में है और ज्यादातर देख सकते हैं 70 परसेंट ऑफ द ब्रांचेस जो इसके हैं वो साउथर्न इंडिया में ही खोले गए हैं, क्योंकि बैंगलोर में ही स्थित है इसका हेडक्वार्टर, इसलिए ज्यादातर ब्रांचेस वहीं पे खोले गए हैं। अगर इस कंपनी का कंपोजिट हाउसिंग लोन का जो स्कीम देखा जाए, इसके द्वारा ये हमें एग्जिस्टिंग जो हाउस है उसके एक्सटेंशन के लिए भी लोन हमें प्रोवाइड करता है। अगर किसी को घर का रिपेयरिंग कराना हो तो उसके लिए भी ये लोन प्रोवाइड करता है, या रिनोवेशन हो गया या उसका हाउस या फ्लैट का अपग्रेडेशन कराना हो तो सब चीज के लिए ये लोन हमें प्रोवाइड करता है इसके कंपोजिट हाउसिंग लोन स्कीम के तहत। और इसके साथ साथ हमें ऑफर फिक्स्ड डिपॉजिट को भी ऑफर करता है, क्यूमुलेटिव डिपॉजिट को भी ऑफर करता है और फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम्स जो कि ज्यादातर सीनियर सिटीजन्स के लिए ये हमें ऑफर करता है, जो कि बहुत ही अच्छा काम कर रहा है हमारे सीनियर सिटीजन्स के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, एक नजर इसके पैरामीटर्स के ऊपर भी हम लोग डाल लेते हैं। नंबर ऑफ शेयर्स यहाँ पे 13.32 करोड़ पे है, पीई रेशियो हो गया आपका 18.61 पे और पीबी रेशियो हो गया आपका 3.07। फेस वैल्यू रुपीज टू पे चल रहा है। डिविडेंड यील्ड यहाँ पे 0.31% का है। बुक वैल्यू यहाँ पे 212.52 रुपीस का दे रहा है। ऑपरेटिंग रेवेन्यू देख सकते हैं इसके पास 2018.14 करोड़ का अवेलेबल है और अर्निंग पर शेयर यहाँ पे 35.07 रुपीस का है। सेल्स ग्रोथ अभी निगेटिव में चल रहा है, माइनस जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट का। आरओई इसने 19.16% का दिया है और आरओसी यहाँ पे 8.54% पे है। प्रॉफिट ग्रोथ भी ठीक ठाक है, बोल सकते हैं 21.25%। अब चलिए इसका Share Market का परफॉर्मेंस भी देख लेते हैं। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड्स, अभी इसका प्राइस 656.45 रुपीस के अप्रॉक्स में चल रहा है। इसके डे रेंज की बात की जाए तो 646 रुपीस से लेके 669 रुपीस के बीच में मूव कर रहा था। और इसका 52 वीक हाई लो की बात की जाए तो 430 रुपीस का इसने लो दिया है और 722 रुपीस का इसने हाई बनाया है। वॉल्यूम यहाँ पे 7,57,000 के अप्रॉक्स में है। अगर इसका latest news की बात की जाए तो पिछले साल से इसके नेट सेल्स में 10.97% का गिरावट देखने को मिल रहा है। इसकी वजह से इसका शेयर प्राइस भी थोड़ा सा गिरा है, लेकिन मेरी बात माने तो ये टेम्पोररी है फ्रेंड्स, बहुत जल्दी ये रिकवर कर लेगा। जैसे कि इसके फाइनेंशियल से भी आप देख सकते हैं, सितंबर 2020 में इसने 525 करोड़ का सेल्स जनरेट किया था और यहाँ पर नेट प्रॉफिट भी 128 करोड़ का देखने को मिल रहा है। दिसंबर में आपका 502 का सेल्स हुआ है और नेट प्रॉफिट यहाँ पे 131 करोड़ हुआ है। मार्च में 467 का सेल्स हुआ है और नेट प्रॉफिट यहाँ पे 102 करोड़ का हुआ है। जून 2021 में भी 450 का सेल्स जनरेट किया है और नेट प्रॉफिट में भी थोड़ा सा इंक्रीमेंट हुआ है, 108 करोड़ का जनरेट किया था इसने। और सितंबर 2021 में बहुत ही भयंकर परफॉर्मेंस दिखाया इसने, 467 का सेल्स जनरेट किया है और नेट प्रॉफिट भी यहाँ पे अच्छा खासा इंक्रीमेंट हुआ है, 123 करोड़ का जनरेट किया है इसने। पिछले दो क्वार्टर में थोड़ा डाउन हुआ था इसके नेट प्रॉफिट में, लेकिन अभी फिर से रिकवर कर लिया अच्छा खासा। तो चलिए इसका प्राइस का चार्ट भी देख लेते हैं हम लोग। जैसा कि वन ईयर के चार्ट से देख सकते हैं, एक साल पहले इसका प्राइस 446.45 रुपीज के अप्रॉक्स में था 26 अक्टूबर 2020 को। और यहाँ से इसके ग्राफ में काफी अप एंड डाउन मूवमेंट देखने को मिल रहा है और इसी अप एंड डाउन मूवमेंट होते होते ये सिक्स फिफ्टी रुपीज के अप्रॉक्स में पहुंच चुका है अभी। और एक साल में इसने 47.04% का रिटर्न दिया है, जो कि अच्छा खासा है बोल सकते हैं। तो चलिए इसका ओवरऑल परफॉर्मेंस भी देख लेते हैं हम लोग। ये देखिए फ्रेंड्स, 5 जनवरी 2000 को इसका प्राइस मात्र 3.78 रुपीज पे हुआ करता था और यहाँ से ये काफी लंबे समय तक ये 20 रुपीज के अंदर में ही मूव किया है इसका प्राइस। और इसका जो मेन प्राइस में जो रैली देखने को मिल रही है आपको 2014 के बाद से ही शुरू हो गया था और ये प्राइस ऑलमोस्ट बढ़ते बढ़ते सिक्स फिफ्टी वन रुपीज के अप्रॉक्स में पहुंच चुका था 21 जून 2017 तक। यहाँ से इसके प्राइस में ड्रास्टिकली फॉल डाउन देखने को मिल रहा है और ये ऑलमोस्ट टू सेवेंटी रुपीज के अप्रॉक्स में पहुंच चुका था। फिर इसके बाद इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है इसके प्राइस में और इंक्रीमेंट हो गई ये फाइव हंड्रेड रुपीज के अप्रॉक्स में पहुंच चुका था, लेकिन लॉकडाउन के टाइम ये काफी नीचे फिर से पहुंचा था और उसके बाद अभी देख सकते हैं एक साल में इसने बहुत ही भयंकर तेजी देखने को मिली है। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये ऑल टाइम हाई पे चल रहा है अभी इसका प्राइस। और ओवरऑल रिटर्न की बात की जाए तो देख सकते हैं sixteen thousand five hundred fifty eight point eight six percent का दिया है इसने। अभी इस स्टॉक का रैंक 357 पे है और स्टॉक की वॉलेटिलिटी मॉडरेट ही है बोल सकते हैं, 2.47 के मल्टीपल में चल रही है। तो चलिए एक नजर इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर भी हम लोग डाल लेते हैं। टोटल प्रमोटर्स होल्डिंग यहाँ पे 29.99% पे है। ये थोड़ा चिंताजनक बात है इस स्टॉक को लेकर क्योंकि यहाँ पे टोटल प्रमोटर्स होल्डिंग काफी कम देखने को मिल रहा है। म्यूचुअल फंड होल्डिंग यहाँ पे अच्छा खासा है 19.19% पे। अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन हो गया आपका 2.46% पे। फॉरेन इंस्टीट्यूशन कुछ भी नहीं है यहाँ पे। और इसके बाद सबसे ज्यादा देख सकते हैं यहाँ पे रिटेल एंड अदर पार्टीज का है जिसका 48.36% आता है, जिसमें से आपका रिटेल इन्वेस्टर्स हो गया 18.62% पे और अदर पार्टीज हो गया आपका 29.73% पे। यहाँ से भी देख सकते हैं म्यूचुअल फंड होल्डिंग में अच्छा खासा इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। ये पिछले क्वार्टर में ये 14.12% पे इसका होल्डिंग था और यहाँ से ये बढ़ के 19.19% पे हो चुका है इसका। तो एक अच्छा संकेत दिखा रहा है कि म्यूचुअल फंड हाउसिंग इस स्टॉक में अपने स्टेक को बढ़ाते जा रही है। सो फ्रेंड्स, फाइनली मैं आपको इस कंपनी का नाम बता ही देता हूँ। वीडियो में अभी तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स। आगे बढ़ने से पहले प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल। आपके एक लाइक और सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करती है कि मैं और भी अच्छे अच्छे स्टॉक्स आपके लिए ढूंढ कर ला सकूं। इस कंपनी का नाम है कैनफिन होम्स लिमिटेड।
इस कंपनी का स्पॉन्सर कनारा बैंक करता है।
बात करें इसके इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट की तो यहाँ पे इंट्रिंसिक वैल्यू यहाँ पे अभी भी करंट प्राइस लेस देन बताया जा रहा है इंट्रिंसिक वैल्यू से, तो हो सकता है इसका प्राइस अभी और आगे बढ़े। रिटर्न वर्सेस एफडी से भी अच्छा रिटर्न जनरेट किया इसने। डिविडेंड रिटर्न कुछ खास देता नहीं है। एंट्री पॉइंट गुड टू आप कंसीडर कर सकते हैं अभी भी। और एक अच्छी बात यह भी है कि नो रेड फ्लैग जोन में आती है ये कंपनी। सो फ्रेंड्स, अगर ओवरऑल बात किया जाए इस कंपनी को लेके तो मेरे हिसाब से ये कंपनी बहुत ही अच्छी है। इसका फाइनेंशियल रिकॉर्ड भी देख सकते हैं, काफी बेहतरीन है। अगर आप चाहें तो इस कंपनी को लॉन्ग टर्म पर्पज के लिए रख सकते हैं क्योंकि ये लंबे समय में आपको अच्छा रिटर्न बना के दे सकती है। ठीक है फ्रेंड्स, कोई भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने से पहले खुद भी रिसर्च कीजिएगा या तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, जाने से पहले लाइक शेयर एंड कमेंट के साथ फॉलो जरूर करें चैनल को।